नमस्कार दोस्तों, थर्मिक चमतकार में आप सभी का स्वागत है और आज की वीडियो में हम चानेंगे कि मकर सक्रांती के दिन हमें क्या दान करना चाहिए, क्या दान करना सुब माना गया हैं। हिंदु धर्म के लोगों के लिए ये त्योहार बिसे समेहत वरकता है। ऐसा कहा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति साल भर में कभी विदान पुर नहीं कर सके तो उसे मकर सक्रांती के दिन तो जरूर ही दान करना चाहिए, क्योंकि इस दिन किया गया दान अत्यन तुसुफल प्रदान करता है, जिससे जीवन में सुख सम्रिद्धी का बास होता है, जा आस अपसर पर खिचडी की सामगरी या फिर खिचडी बनाकर दान करना अत्यन तुसुफल माना जाता है, कहते हैं खिचडी का दान करने से कुंडिली में सूरिय गिरे और चंद्रमा मजबूत होते हैं, गुड मकर सक्रांती पर गुड का दान भी किया जाता है, कहा जाता है किस दिन गुड का दान करने से भगवान सूरीदे प्रसन होते हैं कंबल मकर सकरांती के दिन गरीब लोगों को कंबल का दान जरूर करना चाहिए माननेता है ऐसा करने से सनी दोस और राहु दोस से छुटकारा मिल जाता है घी मकर सकरांती पर घी का दान करने से मालक्षमी परसन होती हैं जिससे धन संबंदी परेसानियों का सामना नहीं करना पड़ता है काले तिल मकर सकरांती पर काले तिल के दान का बिसेस महत्व होता है साथ ही इस दिन जल में काले तिल डाल कर भगवान सूरी देप को अर्द जरूर देना चाहिए नमक, मकर सकरांती पर नमक का दान बिसेस माना जाता है कहते हैं नमक का दान करने से अनिष्टों का नास होता है अनाज मकर सक्रांती पर अनाज का दान करना भी सुब माना जाता है इस दिन आप साथ प्रिकार की अनाजों का दान कर सकते हैं कहते हैं इस से अन्निकी हमें कभी कमी नहीं होती है आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा चैस यारा